हेलो दोस्तों, मैं पूनम शाह उम्मीद क्लासेस के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करती हूँ। FIR क्या होती है, कैसे दर्ज करवाई जाती है FIR, और अगर पुलिस वाला आपकी FIR दर्ज करने से मना कर देता है तो आपके पास क्या रेमेडी है, क्या उपचार है, क्या आपको करना चाहिए, इस वीडियो में मैं आपको पूरी इंफॉर्मेशन आज देने वाली हूँ जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगी। तो बने रहिए हमारे साथ में। तो सबसे पहले तो FIR के बारे में जानते हैं कि FIR क्या होती है। तो FIR जो है वो होती है प्रथम सूचना रिपोर्ट। प्रथम सूचना रिपोर्ट होती है जिसे प्राथमिकी भी कहते हैं और first information report, first information report हम कहते हैं, प्राथमिकी भी हम जिसे कहते हैं। अब ये जो FIR है वो आप तीन तरीके से कर सकते हैं। या तो आप नियरेस्ट थाने में जाकर के कर सकते हैं, फ़ोन पे भी आप FIR दर्ज करवा सकते हैं, कोरोना के बाद में अमेंडमेंट भी आया है तो आप ऑनलाइन भी FIR दर्ज करवा सकते हैं। अब ये जो FIR है वो किस संबंधित में होती है कि जब भी कोई अपराध हो जाता है उस अपराध की जानकारी पुलिस ऑफिसर को देना ही क्या कहलाता है, FIR कहलाता है। ये तो है सामान्य परिचय। अब हम आते हैं लीगल लैंग्वेज में कि ऐसा कौन सा ऑफेंस है कि जिसकी इंफॉर्मेशन हम पुलिस को देंगे, पुलिस उसको दर्ज करेगा और वो बन जाती है आपकी FIR. तो ऑफेंस कौन सा होगा, वो कॉग्निजेबल ऑफेंस होगा, संज्ञेय अपराध होगा। ये जो कॉग्निजेबल ऑफेंस है, जो संज्ञेय अपराध है, ये सामान्यतः गंभीर मामलों में होता है। जैसे किसी ने किसी की हड्डी तोड़ दी, किसी ने चोरी कर ली, ये सभी संज्ञेय मामलों में आते हैं जिसकी इंफॉर्मेशन आप पुलिस को दे सकते हैं। अब बात करते हैं कि FIR दर्ज कैसे करवाई जाती है। तो FIR जो दर्ज करवाई जाती है, तो FIR दर्ज करवाएंगे कहाँ, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में करवाएंगे, और ये मौखिक और रिट और लिखित दोनों में ही करवाई जा सकती है, ऑरली और इन राइटिंग करवाई जा सकती है। FIR जो है वो CrPC के सेक्शन 154 में दिया हुआ है इसका प्रोविज़न। ये शब्द तो परिभाषित नहीं है, लेकिन इसके बारे में बताया गया है कि FIR को लॉन्च कैसे किया जाता है। तो officer in charge of the police station को किया जाता है, मौखिक और लिखित रूप में किया जाता है। जब ये दर्ज हो जाती है तो आपको एक कॉपी दी जाती है जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दी जाती है, उसका कोई भी चार्ज आपका नहीं लगता है। अब हम बात करते हैं कि जो FIR है वो पुलिस वाला मना कर देता है कि हम मैं FIR तुम्हारी दर्ज नहीं करूँगा, तो आप क्या करेंगे? तो आप जाएंगे उसके सुपीरियर ऑफिसर के पास में, जो कि सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस होता है, पुलिस अधीक्षक होता है, उसके पास आप जाएंगे और उसको आप बाय रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा इंफॉर्मेशन पहुंचाएंगे कि इस पुलिस थाने में मेरी FIR दर्ज नहीं हुई है। तो सुप्रिटेंडेंट ऑफ द पुलिस क्या करेगा, उस इंफॉर्मेशन को मिलते ही या तो वो उस पर खुद कार्यवाही करेगा, खुद इन्वेस्टिगेशन करेगा, या अपने सबॉर्डिनेट पुलिस ऑफिसर को इन्वेस्टिगेशन करवाने के लिए कहेगा, उसे कहेगा कि तुम FIR दर्ज करो और इस पे कार्यवाही करो। अगर सुप्रिटेंडेंट ऑफ द पुलिस भी आपकी बात नहीं सुनता है तो अब आप मजिस्ट्रेट कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाओगे, वहाँ पर आप कंप्लेंट लेकर जाओगे कि मेरी FIR दर्ज नहीं हुई है। तो मजिस्ट्रेट सबसे पहले तो ये सुनिश्चित करेगा कि क्या आपने निकटतम थाने में जाकर के FIR करी है या नहीं की है, और दूसरी बात ये भी सुनिश्चित करेगा कि आपने सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस को इन्फॉर्मेशन दी भी है कि नहीं दी है रजिस्टर्ड पोस्ट के द्वारा कि FIR नहीं लिखी गई है। ये दोनों बातें सुनिश्चित करने के लिए ही, करने के बाद ही मजिस्ट्रेट आपकी बात को आगे सुनेगा और आपकी कंप्लेंट अगर वो एक्सेप्ट कर लेता है तो या तो उसको लगता है कि ये मामला मैं खुद ही देखूं तो वो खुद ही इंक्वायरी कर लेगा, नहीं तो वो 156 की धारा 3 के अंतर्गत पुलिस वाले को बोलेगा कि तुम इसकी FIR lodge करो और इन्वेस्टिगेशन करो। तो ये दोस्तों जानकारी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताएं। तो कभी भी आपके सामने अगर ऐसी सिचुएशन होती है तो आप उसका सामना इस तरह से कर सकते हैं। ये रेमेडीज़ अवेलेबल हैं। मेरी जो, अ, कोशिश रहेगी वो यही रहेगी कि आपको मैं अवेयर करा सकूं लीगल बातों से, लीगल चीज़ों से। तो thank you so much. Video कैसा लगा हो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे आप क्लिक करें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको मिलते रहे। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ हमारे चैनल पे आप बने रहिए। Thank you so much.